तो अस्सलाम वालेकुम guys, it's me not Charlie, लेकर आ चुका हूं आप लोग के लिए एक ब्रांड न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले weapon master title के बारे में कि कैसे हम इजीली weapon master title को ले। तो काफ़ी अच्छे अच्छे टिप्स मैंने आपको वीडियो में दिए हैं और दो ऐसी बोट लोकेशन मैंने आपको बताया जहाँ पे तीन से चार बोट इजीली स्पॉन हो जाते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना ताकि आपको समझ में आ जाए। और अगर आप इस चैनल पर नए हो, आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो देर किस बात की, चैनल को Subscribe कर ले, बेल आइकन को ऑल पे कर ले ताकि आपको डेली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और डिस्क्रिप्शन में आपको Instagram का जो है ना लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पे भी ज़रूर से फॉलो कर लेना। भाई आपका जो है ना डेली वहाँ पे अपडेट्स देते रहते हैं पबजी के इवेंट्स के हिसाब से। तो चलिए वीडियो करते स्टार्ट। यहाँ पे जो है ना मैं आपको एक छोटी सी टिप शुरू में ही दे दूंगा कि आपके पास अगर अपना स्क्वाड होता है तो आप इसको इजीली कंप्लीट कर पाओगे, नहीं तो आप अगर सोलो में कंप्लीट करना चाहते हो तो आपके लिए थोड़ा हार्ड होगा, लेकिन तब भी आप कंप्लीट कर लोगे। लेकिन स्क्वाड में ये है कि स्क्वाड में बंदा एक ही मैच के अंदर कंप्लीट कर लेता है। तो यहाँ पे मैं अचीवमेंट्स के अंदर आ चुका हूँ। Weapon Master में कौन कौन से किल करने ये थोड़ा आपके लिए जो है ना हाईलाइट करूँगा। तो पहला किल हम एआर से करेंगे, सेकंड हम एसएमजी से करेंगे, थर्ड हम शॉटगन से करेंगे, फोर्थ हम जो है ना स्नाइपर से करेंगे, फिफ्थ कार से करेंगे मतलब व्हीकल से, और सिक्स्थ हम ग्रेनेड से करेंगे। उम्मीद है कि आपको जो है ना हाईलाइट हो चुका होगा ये। बाकी मैच के अंदर, गेम के अंदर भी आपको दिख जाएगा कि मैं कौन कौन से किल पहले करता हूँ और कौन से बाद में करता हूँ। तो मैं वही किल जो है ना पहले करता हूँ जो हार्ड होते हैं, जैसे कि कार हो गया है, शॉटगन हो गया, ग्रेनेड हो गया। उसके बाद जो है ना बाकी आप जो है ना रियल बंदों पर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी प्लानिंग ये थी अपने स्क्वाड के साथ कि ऑफलाइन बंदे देखे, लेकिन हमारी किस्मत अच्छी नहीं थी, ऑफलाइन बंदा एक भी नहीं था। लेकिन आपने घबराना नहीं है, आपने लूट वगैरह कर लेनी है, बंदों को बोल लेना आपने कि ये ये गन उठा लो, और आपने भी उस हिसाब से वो वो गन उठा लेनी है जो उनके पास नहीं होती। तो पहली बोट लोकेशन हमारे पास किमिश्की के करीब इस वाली जगह पे, उम्मीद है आपको देखने से अंदाज़ा लग चुका होगा। तो भाई लोग बात करेंगे अपने स्पॉन्सर की, सेरिश गेमिंग के नाम से इनका यूट्यूब चैनल है, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा। वन we four में खेलती है, बीस बीस पच्चीस पच्चीस किल निकालती है, यकीन नहीं आता आप लोग को। डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक्स मौजूद है, जाइए वीडियो देखिए, वीडियो को लाइक करना ज़रूर से, चैनल को Subscribe करना मस्ट है, और वीडियो के नीचे कोई ना कोई अच्छा सा कमेंट बैन के लिए ज़रूर से छोड़ देना। काफ़ी अच्छा कॉन्टेंट डालते हैं, बस आप लोग की सपोर्ट की ज़रूरत है और कुछ नहीं। और सेकंड लोकेशन जो है ना वो स्टेलबर के ऊपर जो छः कंपाउंड होते हैं छोटे, वहाँ पे है। तो हमारा पहला बोर्ड जो है ना स्पॉन हो चुका है, और सबसे पहले जो हार्ड मुझे लगता है वो कार वाला है, व्हीकल वाला है। तो व्हीकल वाला पहले मैं कर लेता हूँ, उसके बाद शॉटगन है, और हमारा बोट भी दूसरा स्पॉन हो चुका है। तो दूसरा मैं शॉटगन करूँगा, क्योंकि जाहिर सी बात है जो आपको मुश्किल लगता है आप वही पहले करेंगे तो आपके लिए आगे जाके आसानी होगी। यहाँ पे अभी आपको एक ट्विस्ट देखने को मिलेगा, जैसे मैं बोट को किल करता हूँ और लूटने लगता हूँ तो पीछे से हमारे पीछे एक स्क्वाड आ जाता है जो हमें काफ़ी खासा मतलब डैमेज दे देता है। लेकिन आपने घबराना बिल्कुल नहीं, यहाँ पे आपका स्क्वाड आपके साथ है आपकी हेल्प करने के लिए। तो आप उनको बोल लेना कि मतलब जो गन आपको चाहिए लॉन्ग रेंज के लिए वो आपको दे देंगे। तो एक मैंने एआर उठा ली और दूसरी मैंने एसकेएस उठा ली, क्योंकि एसकेएस और एआर जो है ना आगे मैंने यूज़ करनी है। तो यहाँ पे इन्होंने अभी गलती की, मेरे पास एआर और एसकेएस आ गई है, सामने वाले बंदों ने क्या गलती की, उन्होंने गलती ये की कि हम पे पुश किया। अगर वो दूर से फाइट लेते शायद हम जो है ना किल हो जाते, लेकिन क्लोज में आके जाहिर सी बात है एस के एस और मतलब ए आर में, मतलब हमारे पास जो है ना S K S A R है, और ये तो नहीं ना कि आप हम पे पुश करेंगे और हम आपको देखेंगे। मतलब कि ये कि पुश करके इन्होंने गलती की। तो जैसे ये भाई साहब हमें पे पुश करके आ रहे होते, मैंने इसको एस के से मार लिया। अभी इसका बंदा हमें वहाँ से कवर दे रहा है, मतलब ये भी पूरा का पूरा स्क्वाड आ चुका है और कवर टू कवर खेल रहे भाई, आपस में दोनों जो है ना एक दूसरे को कवर दे रहे हैं। तो ये प्रोन था, मेरे बंदे ने उसको डैमेज दिया था, उसने बोला मैंने काफ़ी डैमेज दिया है, दो तीन शॉट मार के जो है ना मैंने उसको किल कर लिया। और मैं सीधा फुल ही कर लेता हूँ, मतलब कि आपने नॉक किया तो फुल किल कर लो, रिस्क नहीं लेना, आगे पीछे कोई और ना मार ले, बोट ना मार ले। तो हमारा ए आर वाला भी हो चुका है, एस के एस भी हो चुका है और कार वाला भी इजीली हो चुका है। बाकी रहते एस एम जी वाले और ग्रेनेड वाले आपका रह गया है। तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ जो है ना जोन के अंदर, लेकिन यहाँ पे पीछे मुझे थोड़ा सा जो है ना कुछ दिख जाता है कि रोड को क्रॉस करके जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी बाइक की नज़रें काफ़ी अच्छी है, आपकी भी नज़रें जो है ना खुली रहनी चाहिए वेपन मास्टर को कंप्लीट करने में, क्योंकि आपका जो है ना बोट से जो है ना ये मतलब बोट से आपको फ़ायदा देंगे। जैसे ग्रेनेड किल के लिए अभी जो है ना बोट ही मुझे जो है ना फ़ायदा दे रहे हैं, तो बोट को मैंने ईजिली किल कर लिया है। अभी लास्ट जो है ना एस एम जी किल रह गया है। यहाँ पे अभी बाइक पे जो है ना एक बंदा या दो बंदे जा रहे होते, मैं इतना ज़्यादा डैमेज देता हूँ, ये पी पी गन है, जोन सी भी गन है, लेकिन पता नहीं इसको रजिस्टर नहीं होती या मेरे इंटरनेट में मसला होता है या इस गन की डैमेज है ही नहीं, क्योंकि काफ़ी जो है ना मैं उसको डैमेज देता हूँ, आपको ब्लड दिख भी रहा होगा खुद भी, लेकिन ये बंदा नोक होने का नाम ही नहीं ले रहा होता। बट ये मतलब लास्ट रिजल्ट ये निकला कि ये बच के निकल जाता है, लेकिन फिर भी जो है ना मतलब हमने ये सोचा कि अभी जो है ना हम अगर ब्रिज से जाएंगे तो हमारे लिए मुश्किलात आ सकती है। तो मैंने इनको कहा कि हम लास्ट वाले सर्कल में किल निकालेंगे, हम जो है ना पहले सर्वाइव करते हैं, क्योंकि एक ही किल रह चुका है, रिस्क नहीं लेना, एक ही गेम में अगर कंप्लीट करना है तो स्ट्रेटेजी के साथ करना होगा आपको। तो सीधा चलता हूँ लास्ट वाले सर्कल में आपको। तो लास्ट वाले सर्कल में मैंने उनको बोला हमने रोटेट करना है क्योंकि जोन हमारे पास नहीं होता। तो वो लोग गाड़ी में जा रहे होते हैं, मैं कहता हूँ मैं बग्गी में जा रहा हूँ, क्योंकि अगर मुझे कोई स्नेक मिलता है तो उसको मैं किल कर लूँगा। और यहाँ पे मुझे स्नेक मिल भी जाता है, अगर आपको नहीं दिखा तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके आप देख ले, आपको स्नेक मिल जाएगा। फ्रंट पे आके उसके खड़ा करता हूँ और सीधा एस एम जी से मारता हूँ, लेकिन ये सोलो रहता है ना, मतलब कि मेरे को लगता है कि इसको मैं नॉक करूँगा वो फिर उसके बाद फुल किल करना पड़ेगा, लेकिन ये होता है सोलो, तो सोलो में मारने में और भी आसानी हो जाती है। और आपके भाई ने जो है ना नो किल कर लिए थे, इसीलिए नो किल किए ताकि जो है ना कुछ लोग कहते हैं हमारा काउंट नहीं हो रहा, तो मैंने इसमें चिकन डिनर भी ले लिया था और नो किल भी कर लेते, फिर भी हमारा काउंट हो जाता है। जैसे कि आपको दिख रहा है मुझे रिवॉर्ड भी मिल चुका है, मतलब कि टाइटल भी मिल चुका है। और अभी आपको अंदर से भी टाइटल कलेक्ट करके दिखा देते हैं कि भाई साहब ये रियल है, कोई फेक नहीं है। तो जिन लोग को जो डाउट्स थे उन लोग को डाउट्स जो है ना मैं यहाँ पे क्लियर कर लेता हूँ। अभी आपने जो है ना एक गन से मार के दूसरे गन से फिनिश नहीं करना, तब आपका काउंट नहीं होगा। आपने जिस गन से मारा है उस गन से ही फिनिश करना है, जैसे मैंने इस वीडियो के स्टार्ट में एआर और शॉटगन से किया है, तभी आपका ये काउंट होगा। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को एक थम्स अप जरूर से देना। और क्रेट ओपनिंग की वीडियो आने वाली है भाई लोग, फर्स्ट क्रेट ओपनिंग की वीडियो है, तो अपना जो है ना सपोर्ट जरूर से दिखाना। इंशाल्लाह क्रेट ओपनिंग की वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखिए, अल्लाह हाफिज़।